अगर आपको मेरे वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि जो है मैं आपके लिए और भी अच्छे अच्छे हैल से लेटी टिप्स लाती रहूं और मेरे को जो है इससे बहुत अच्छी मोटिवेशन मि कीजिए तो टूड़ीज मैं टॉपिक कॉंस्टिपेशन कवज दोस्तों यह तो आपको पता है कि कवज आजकल जो है यह हमारे खानपीन की बज़ा से जो है बहुत ज्यादा फैलता जा रहा है यह डिजीज जो है हमारे डेली लाइफ की जो खानपीन हम खाते हैं उसकी जोड़ा बहुत ट्रीटमेंट भी बताऊंगी कि हम घर पे जो पाई जाने वाली चीजें हैं हमारे डेली रूटीन में यूज होने वाली चीजों से हम कैसे अपनी कॉंस्टिपेशन ठीक कर सकते हैं तो जो है डेफिनेशन क्या होती है कॉंस्टिपेशन इस एन कंडिशन पास नहीं हो पाता है स्टूल जो होता है वो हमारा पास नहीं हो पाता है पूरी तरह से हम फ्रेश नहीं हो पाते हैं उसको हम क्या कहते हैं कॉंस्टिपेशन इसके होने के क्या क्या कारण है वो भी मैं आपको बताऊंगी कि इससे हमें क्या क्या कारण होते हैं जब हमें कॉंस्टिपेशन होती ह क्या होता है जो हमारा इस स्टूल हो जाता है नहीं घ्रिंदा होटा है हुई लिए जिल सकता हैसाθ में टाइम प्रैंस सि टाइम में इसलिए होता है क्योंकि जो हमारी सब्सक्राइब इर जिसकी बगलें उन्हें सब्सक्राइब ऑफिए का सतम करते रही है पर हमंने प्ता नहीं कि उसको करना कैसे है तब भी हमें constipation हो सकती है या dehydration dehydration मतलब कि पानी हम बहुत कम पीते हैं हमारी body के अंदर पानी का स्थर बिलकुल कम हो गया है बहुत ही कम मात्रम में हम पानी ले रहे हैं उसकी बज़ा से भी हमें constipation हो सकती है साथ में क्या होता है डाइट इन बैलेंस हम प्रॉपर तरीके से डाइट नहीं ले रहे हैं उसकी बज़ा से भी हमें कॉंस्टिपेशन हो सकती है malnutrition जो गरीब family के लोग होते हैं जैसे उनको proper जो है वो nutrition नहीं ले पाते हैं उसकी बज़ा से भी हमें constipation हो सकती है poor diet ले रहे हैं तो उसकी बज़ा से भी constipation हो सकती है stress भी एक सबसे बड़ा कारण होता है जिसकी बज़ा से भी हमें constipation हो सकती है क्योंकि अगर इंसान जो है जो भी इंसान है वो जादा स्ट्रेस में रहता है तो उसको पेट से रिलेटेड बहुत सारी समस्या हो सकती है पाचन तंतर के उपर भी मैंने एक वीडियो बना रखा है तो आप वो भी देख सकते हो तो ये तो हो गए हमारे कारण क्या-क्या कारण होते हैं कॉंस्टिपेशन होने के और इससे हमें क्या-क्या लक्षन शो होते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी कि जब हमें constipation होती है कवज होती है तो उस टाइम हमारी बोड़ी क्या क्या लक्षन शो करती है क्या होता है पहले तो हमें क्या होता है कवज कवज तो हमें रहेगी ही साथ में हमें stress हमारी बोड़ी शो करेगी नोजिया और बॉमिटिंग कुछ लोगों को क्या होता है बहुत जादा बॉमिटिंग उल्टियां भी हो सकती है hard stool होता है उनको पोटी करते time बहुत जादा hardness होती है pain हो सकती है उनके बावल वाले area में pain रहना उसाथ में tight पेट जो है उनको tight tight इस तरह सो गई है तो इससे बचने के आपको ट्रीटमेंट भी मैं बताऊंगी कि अप घर में रहके वोंमेड्य तरीके से किस कि ट्रेटमेंट कर सकते हो सबसे अधिक पानी की पानी के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी है अगर हम पानी की मात्रा फॉर बोड़ी क्रोपर नैसे नहीं होगे साथ मीं क्या है kidney से related कोई भी समस्या नहीं होगी तो बहु inside हमारी body यह पाणी पानी के बिना हम एक पल भी नहीं रह सकते बोझन के बीना हम रह सकते और पानी के बगैर हम एक गंटा भी नहीं रह सकते तो इसका क्या treatment हो सकता है आप जो है सबसे ज़्यादा पानी पीओ दिन में कम से कम हमें दो से तीन लिटर पानी तो पीना ही चाहिए अगर इससे ज़्यादा पी सकते हो तो उतना जितना ज़्यादा हो सके उतना पीना चाहिए तो अगर आपको constipation रोकनी है तो उसके लिए जो है सबसे पहले उठते ही तो आपको constipation की दिक्कत लाइफ टाइम के लिए खतम हो जाएगी साथ में क्या है जितना ज़्यादा हरी सबजियां आप यूज कर सकते हो सलाद जो है सबसे ज़्यादा दिन में कम से कम दो से तीन प्लेट जो है हमें सलाद लेना चाहिए उससे भी जो हैं हमें constipation कभी नहीं रहेगी constipation की समस्या जो है कवर्ज की समस्या आपकी खतम हो जाएगी बिल्कुल ही साथ में क्या है आपको जो है रात को खाना खाने के बाद थोड़ा बहुत तहल लेना चाहिए जाना कुछ लोग क्या होते हैं खाना खाते ही बैड पे लेट ज एक चमच जवायन को अच्छी तरह से तवे पर कर दो रोस्टेट करने के बाद उसको पीस लो पौडर बना लो उसके अंदर काला नमक आप से उस चमज की फकी लो और जो है उसको सिप सिप करके जैसे अब चाय पिते हैं उस तरह से आप पानी उसके साथ लो और ये कम से कम जो है आपको पंदरा से बीस दिन रेगुलर करोगे तो उससे जो है आपको बहुत ही जादा अराम मिलेगा आपको जो है कभी भी नहीं होगी और बिल्कुल ही खतम हो जाएगी साथ में आवला आवला जो होता है वह भी हमारी बोड़ी के अंदर बहुत ज्यादा बेनिफिट देता है तो वह जो है आवला की कैंडी आती है आज कल वह आप किसी भी किसी भी स्टोर से ले सकते हो जहां स उसको जो है आप कम से कम 6-7 कैंडी की कैंडी सुबह खाली पेट सुबह उठते जैसे पानी पिया उसके बाद आप आमला ले सकते हो उससे जो है आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट होगा और इसको जो है इससे जो है आपको कवज कभी भी नहीं होगी साथ में आप प्रॉ प्रॉटी पेशन से रहात मिलेगी अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलें साथ में अच्छे अच्छे कॉमेंट करना ना भूले इससे जो है मेरे को बहुत ही अच्छा experience आता है साथ में मेरे को जो है motivation मिलता है कि आप मेरी वीडियो को पसंद करते हो